नमस्ते जैधन वंतरी भारत के इतियास में या विश्व के भी इतियास में वेद सबसे प्राचीन ज्ञान का स्वरोत माना गया है तो उसमें अनादी निधना नित्या वागुच रुष्टा स्वयम हुआ ये ज्ञान धारा है वो स्वयम हुँ चली आ रही है ऐसा माना गया है परमात्माने वेद बनाए या फिर वेद स्वयम ही प्रगट हुए या ये अपवरूश ही है ऐसी बहुत कुछ बात है लेकिन एक इतना निश्ची थे कि वो उसमें कुछ ज्ञान है वो लोकिक अलोकिक दोनों प्रकार के ज्ञान का सम्मिलित स्वरूप है वेद रथा तो वेद ग्यान का निधी है वेद शब्द से ही पता चलता है वेद लुल लाभे वेद ग्याने ये विद ग्याने ये धातू से वेद बनता है विशेश ग्यान का जो समू है उसको वेद कहते हैं सामान्य ग्यान नहीं विशेश ग्यान का एक अवस्था पे ग्यान का जो बात क देख कर तो गरबावस्था के लिए या संतति नियमन के शंतति के उत्कृष्टता के लिए उत्तम प्रजा के लिए वेद में क्या बताया है भेद का दिगदर्शन निरूपण ही इसलिए है कि समस्त प्रजा को उननत बनाया जाए प्रार्थना भी उसी तरह की है, वेदो में, शांती प्रार्थनाये है, उत्तमता की तमसोमा, जियोतिर गमय, मुरोत्य और मामृतंग गमय, ये वेदो में प्रार्थनाये की गई है, उत्तमता की ओर ले जाने की, संतती के लिए भी बहुत कुछ उसमें बताया है उत्तम संतती के लिए क्या गरना है दमपती को वेदों में चिकित साका भी विबाग बहुत बड़ा है तो वेद ग्यान का निधी है ग्यान का भंडार है उसमें केंद्र रूप में ये संतती की बात बताई है संतती निर्मान की बात बताई है जो आज वेदों से वो विभात का पठन प्रायाहा नहीं होता है चिकित्सा में उसका उप्योग नहीं किया जाता है क्योंकि वेद और आयूर वेद को दोनों को भिन भिन कर दिया है तो आज हम देखेंगे कि वेदों में कहां कहां गर्भविज्ञान की बात आई है। गर्भध ग्रहन सुक्त है जो गर्भरक्षा के लिए अत्र्ववेद के चठे कांड में उसकी बात आई है उसमें केवल चार मंत्र है लेकिन वो चार मंत्र बहुत ही उपयोगी है इसका उपयोगीता के बारे में बहुत कुछ प्रयोग्दुर्य ने किये थे और उसका जिक्र हमने हमारी पुस्टक गर्भविज्यान में किया है वो सुक्त बोल सकते हैं कैसे उसका हम ओडियो भी बोल कर दिखाएंगे उसका पारायन करके दिखाएंगे लेकिन अभी तो केवल हम बात कर रहे हैं कि उसका कितना प्रभाव है और कितना उप्योग है उसका तो एक गर्भ संस्राव में रुगवेद का जो मैंने बताया ओ गर्भ स्राव रक्षा सुक्त ओ रुगवेद के दर्शमे मंडल पे एक सो बासाइट मा सुक्त है सव प्रथम जो पुस्तक पाई जाती है विश्व की संसार की सर्व प्रथम जो एक संकलीत रुप में वो रुगवेद है तो रुगवेद में है और थर्ववेद में भी बहुत सारे सुक्त है उसमें मैंने बताया गर्भत ग्रहन सुक्त का हम पा जो चिकित्सा के रूप में प्रयूक्त होती है जैसे रुगवेद मंडल एक सुक्त एक सो एक और प्रथम नंबर की रूचा है पहले नंबर की उसमें ओ गर्भस्राविन्यूपनिशद इस नाम से बहुत ही प्रसिद है वारण असी में चिकित्सा में इस रुचा का बहुत बार प्रयोग हुआ है ये एक रुचा जैसे मैंने बताई एसी ही दूसरी रुचा है रुगवेद मंडल पांच में सुक्त 78 और पांच में नंबर की रुचा ओम वी जिहिश्व वहां से सुरू होती है उसका पूरा हम उच्चारण करके भी दिखाएंगे ओ उसकी भी आहुतिया देनी होती है उसका विधिवत अनुष्ठान है तो ओ भी गर्भवतिस्त्री के विभिन रोगों में बहुत ही उप्योगी होती है तिसली में बात करूँ तो अथर्ववेद कांट दो सुक्त दस रुचा चार उसका भी उप्योग गर्भ सम्मंदित विभी धरोगों के लिए किया गया है और ये ऐसा नहीं है कि एक कल्पना का विश्व हो ये इसका प्रोपर एक साइंस है और विभिन्न रूचाओ का पार्ट करने से उसकी ध्वनी से उसकी असर होती है ये तो आज के यूग में हम समझ सकते हैं क्योंकि ध्वनी की असर साउंड इफेक्ट्स को हम अच्छी तरह से जानते हैं उसके कारण इतनी टेक्नोलोजी डेवलप हुई है अभी हम चल रही हैं उपयोक कर रहे हैं साउंड का वे उसका तरंगों का ये सब तो ध्वनी का विज्ञान जैसे जैसे समझ में आया विज्ञान को वैसे वैसे मंत्रों की शास्त्रियता और विज्ञानिकता भी सिद्ध होती गई तो ये वैदो की बात हमने बताई अभी केवल हमने वैद को रख कर ही ये देखा कि क्या किया सुक्त गर्भावस्ता में पठनी है कुछ गर्भावस्ता के पूर्गों में पठनी है जैसे गर्भाधान सुक्त की बात हम करते हैं, वो हम आगे बता दिया है हमने वीडियोज में, कुछ प्रसूती के वक्त बोलने के कुछ सुक्त है, और गर्भाधान के बाद गर्भावस्था में कुछ सुक्त है, वो हमने अभी बताया, कुछ रुचाओ का पाठ करना है, वो करना है, उसकी बात हम आगे करेंगे, तो अभी केवल गर्भावस्था में वेद सम्मंदित पठन क्या करना है, वो हमने बताया, और उसकी पुस्तक में भी हमने सरलता से ग्यापित किया है, तो और उसके वीडियोज भी उचारण यदि नहीं आता है, तो उचारण सीखने क के लिए हमने वीडियोज भी बनाए है, तो उससे भी आप उचारण, अनुचारण करके सीख सकते हैं, नमस्कार, जैदन वंदित